संजे गांधी जू आउटरीच प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज हम जिस पक्षी के बारे में बात करेंगे वो दुनिया के सबसे खूबसूरत और आकरशक पक्षियों में से एक है ये बहत चंचल होते हैं जी हाँ हम बात कर रहे हैं मैको या मकाओ पक्षी के बारे में मैको एक प्रकार का तोता ही होता है जो अपने रंग विरंगे पंखो के लिए जाना जाता है इनकी चौँच बहत कठोर होती है जिससे ये कड़े से कड़े भलों को भी तोर सकती है और पंजे मजबूत पकड़वाले होते है क्योंकि ये अक्सर पेडों और पहाडों की धलान पर लटके रहते है एक स्वस्त मकाव पक्षी की उम्र काफी अधिक होती है ये 50 से 60 सालों तक जीवित रहते है जिस प्रकार मनुष्य के अंगलियों के निशान एक जैसे नहीं होते है उसी प्रकार दो मकाव तोतों के पंखों का पैटन भी एक जैसा नहीं होता है इनका वजन 900 से 1100 ग्राम तक होता है और शरीर के लंबाई 85 से 95 सेंटिमिटर तक मादा मकाव तोता एक बार में 3 से 5 अंडे देती है जिसे मादा मकाव 25 से 26 दिनों तक सेखती है जन के ढ़ाई से 3 सालों के बाद मकाव तोता प्रजनन योग्य हो जाता है यह लॉंग भीग्ड और लॉंग टेल वाले फैरेट होते हैं यह जोटिक से इंडिया में नहीं पाए जाते हैं इनका डिस्टिविशन में नॉर्थ अमिर्का साउथ अमिर्का और जो अमेजन इत्यादी के फॉरेस्ट हैं उसमें पाए जाते हैं इसके अतरिक यह कुछ समारना में इनके इनके डिस्टिविशन हैं बहुत से वैरियंट हैं मकाव के उनमें कुछ स्पिसीज का मैं नाम बताना चाहूंगा जैसे स्पिक्स मकाव हैं, ब्लू एंड रेड मकाव, ब्लू एंड येलो मकाव, मिलिटरी मकाव, इलीगर मकाव, यह मेन मकाव की अलग-अलग वराइटीज हैं, जो इसके अलाबा बहुत सारे हाइब्रीट्स भी हैं, जो डेवलप किये जाते हैं, इन्हें कम्पैनियन टेवल्स और स्रियल्स, कोर्स ग्रेन इत्यादी ये खाना जादा पसंद करते हैं, मकाव का जो आयू सीन स्टेटस है, वो लिस्ट कंसर्म से इंडेंजर्ड तक है, अब हम जिस पक्षी के बारे में बात करेंगे, वे दुनिया का सबसे बड़ा उरने वाला पक्षियों में से एक है, हम बात कर रहे हैं सारस पक्षी के बारे में, इन्हें दलदली जमीन, बाढ़वाले छेत्र, तालाब, जील और खेतों के आसपास रहना पसंद है, ये सामान्यता अपना घोसला भी तालाब के आसपास ही बनाते हैं, सारस पक्षी मुख्यता जोडों में ही रहना पसंद करते हैं, प्रजनन के वक्त ये जोड़ा बनाते हैं, और पूरी जिंदगी ये जोड़ा एक दूसरे के साथ बिताते हैं, ये सर्व भक्षी होते हैं, लेकिन ज्यादा तर इन्हें शाकहारी खाना ही पसंद है, ये कंद मूल, बीज और अनाज खाते हैं, कभी-कभी ये छोटे जीवों को भी खाते हैं, एक स्वस्त सारस क्रेन पक्षी का वजन 6-12 किलोग्राम तक होता है, इनका प्रजनन काल जुलाई से दिसंबर के बीच होता है, एक बार में एक मादा सारस क्रेन दो अंडे देती है, जिसे वो 34 दिनों तक सेकती है, जन के 5-6 सालों के ब कि बाद सारस क्रें पक्षी प्रजनन योग्य हो जाते हैं, यह उत्तर प्रदेश का राजकिय पक्षी भी है, सारस जो सब्द आया है संस्कृत वर्ड से संस्कृत से सारस का नाम लिख हुआ है सारसा संस्कृत का सब्द है जिसकी वज़ा से शारस का नामकरन हुआ है शारस पक्ची जो है, हमारे भारतिय समाज में प्रणाय का एक बहुत बड़ा प्रतीक है, जिसे बोल सकते हैं, बैवाहिक निश्ठा का एक प्रतीक है, शारस प्रायत जोडे में पाये जाते हैं. और सारस को पहचानना बहुत आसान है, चुकि काफी लंबे साइच के होते हैं, लगवग 5.5 फूट हाइट के होते हैं, इनका जो शर होता है, लाल रंका होता है, और सरीर पूरा भूरे रंका होता है सारस क्रेन का एक बहुत अधिद परचलित है, कि ये दिनर और मादा दोनों एक साथ निर्थ करते है, उसके बाद प्रजनन करते हैं सारस मुखी रूप से दो अंडे देते हैं और दो अंडे के बीच में एक समय जो होता है 48 घंटे के अंतर में ये दो अंडे देते हैं मुखी रूप से इनका जो अहार होता है ये छोटे-छोटे मचली खाना पसंद करते हैं इंसेक्स खाना पसंद करते हैं चिपकिली खाना पसंद करते हैं और कीडे मकोडे ये मुलस्क खाना पसंद करते हैं सारस जो है यहां पर उनका रख रखाओ पर हम लोग पानी की विवस्था करते हैं और उनके आहार के रूप में छोटी मशलियां परदान की जाती है सारस पक हमारे आसपास न जाने कितने प्रकार के पक्षी रहते हैं, इन रंग बिरंगी पक्षियों को देखना हमें हमेशा अच्छा लगता है संजे गांधी जैवे को द्यान में मौझूद ये मकाउ तोता अपने रंग बिरंगे पंखों के कारण और सारस्क्रेन अपने आकार और सुराही जैसे गर्दन के कारण बेहद आकरशक लगते हैं वैसे तो ये पक्षी बच्चों के बीच काफी लोग प्रिया हैं लेकिन यहां आने वाले हर उम्र के दर्शक इन्हें पसंद करते हैं आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे पटना जूशों में एक नए एंक्लोजर के पास एक नए जानवर के साथ तब तक के लिए नमस्कार